निर्मा अगर नाम सुनके गाना याद नी आया तो बच्चे होगी तुम एवरीबडी इस फेमिलियर विद निर्मा और मोर प्रिसाइसली वाउज इस इस्टोरी और राइज और फॉल अपकर्सन भाई पटेल, फाउंडर ओक निर्मा आज भेले जादा लोग निर्मा ना यूज करते हो, लेकिन इंडिया के सबसे इंफ्लेंशर प्रोड़क्ट में से एक है करसन भाई पटेल 1954 में गुजरात में जन्मे और 21 साल की उमर में B.A.C. केमिस्टी पूरी की तब वो गुजरात की जेलोजी और माइनिंग डिपार्टमेंट लाब टेक्निशन का काम कर रहे थे और साथ में पोस्ट ओफिस आर्स में अपने बैक्यार्ड में केमिकल्स के साथ खेलते थे 1969 में उन्होंने साइकल पर घर-घर निर्मा डिटरजेंट बिशना शुरू किया निर्मा उनकी बेटी का नाम है वो डाइड अज चाइड उस वक्त हिंदुस्तान लिवर का सर पेक्सल मार्केट में डॉमिनेंट था जिसकी कॉस्त 13 रुपे थी जो कि उस वक्त के साब से बहुत ज़ादा था इस उस्टो भी कॉल रिश मैंस प्रोड़क्ट 90 पसंड हाउसवोल्ड बार्स और सोप्स का ही यूस करते थे वही कर्शन भाई पटेल निर्मा डिटरजेंट पाउडर को 3 रुपे में बेच रहे थे साल 2000 तक निर्मा 1.72 लाक टन डिटरजेंट बेच रहा था पर ऐसा क्या हुआ कि पोस 2000 जाट इट सेल स्टाटे डिकलाइन फिर्स्ली था हेलो एफेक्ट इंडिया एक स्टेटेस डिवन कंट्री है वहीं अगर आप सस्ता चीफ पैकेजिंग प्रोड़क बेचोगे तो लोग दूर भागना शुरू करेंगे निर्मा के वाई भी बहुत सस्ती थी जैसे नानो फेल हुआ क्योंकि सबसे सस्ती कार बोलके बेचना शुरू किया जैसे अडियरा इस अपने पुराने शूस कम में बेचने के बजाए जला देता है क्योंकि उन्हें अपने ब्रैंड को सस्ता नहीं दिखाना दूसरा मार्केटिंग में काफी कम इंवेस्ट किया गया था वहीं जब बाकी ब्रैंड's 8% के आसपास इंवेस्ट कर रहे थे निर्मा 4% ही इंवेस्ट कर रहा था ब्रैंड इंबसेडर आपकी प्रोड़क्ट की इमेज बनाता है उसे रेप्रेसेंट करता है और तीसरा निर्मा ने दूसरे प्रोड़क्ट जैसे की सेमेंट, यूटी, सोप्स, और कॉस्मेटिक्स, एजुकेशन में इंवेस्ट करना शुरू कर दिया डाइवर्सिपेशन इंपोर्टन है बट नॉट बिदब स्पेशलाइजिएशन In even though Karsanbhai Patel is still $4.9billion rich, Nirma has lost the detergent market to tights of Excel Ariel wheel and Henko but from a sentimental point of view सब्की का तंड निरमौ वशिंगा निरमौ वशिंगा निरमौ